हैश्टाग रेलवे ग्रूप डी वेटिंग दो ट्विटर पर चात्र आजकल इस हैश्टाग का काफी स्वाल कर रहे हैं क्या है ना कि पिछले कुछ वक्त में जब जब चात्रों ने अपनी आवाज उठाने का सोचा तो सोशल मीडिया का रुक किया एक बार फिर चात्रों को ट्विटर पर आकर सक्रिय रूप से अपने मन की बात कहनी पड़ रही है सबसे पहले तो ये जान लीजे कि ये चात्र आखिर हैं कौन ये वो चात्र हैं वो उमीदवार जिनोंने साल 2019 में बड़े सपने देखे क्योंकि रेलवे ने सबसे बड़ी रेकूट्मेंट ड्राइब कहकर लाकूब भर्तिया निकाली इन उमीदवारों को अपने भविश्य के लिए उमीद नजर आने लगी अपलाई किया देरी हुई एक्जाम टाइम पर नहीं हुआ रिजल्ट हाल ही में घोशत हुआ कुल मिला कर 4-5 साल का वक्त लग गया भर्ति की प्रक्रिया में खेर वो कहानिया पहले भी सुन चुगे हैं इस बार उमीद से बंधे इन उमीदवारों का कहना है रेलवे ग्रूप D वेटिंग दो सिंपल सी थी यही मांग है रेलवे से पहली ये की वेटिंग लिस्ट को अनिवार्य किया जाए दूसरी ये की अप्रेंटिस वालों को जो 20% आरक्षन मिला था वही दिया जाए जिससे किसी विशेश आरक्षित वर्क का नुकसान ना हो अब इसे और बहतर समझने के लिए उमीदवारों के कुछ ट्वीट्स की तरफ एक नजर दोडाते हैं एक नाराज उमीदवार ने लिखा रेलवे ने गलत तरीके से रुजल्ट दिया है जिसमें अप्रेंटिस वालों को ज्यादा संख्या में मौका दिया गया है जबकि सामान्य अभ्यर्थियों को नहीं मुंबाई बोर्ड में 20% की जगा 50-60% डारक्शन दिया गया है अप्रेंटिस वालों को विने को मारे आदव लिखते हैं पहले वेटिंग लिस्ट रहता था तो डीवी और मेडिकल के लिए वेकेंसी 1-5 गुना कैंडिडेट को बुलाया जाता था और ग्रूप D पोस्ट के बहुत सारे कैंडिडेट जॉइन करके छोड़ देते हैं इसके बहुत सारे कारण भी हैं जैसे हाड़ वर्क, लो ग्रेट पे और खाली पदो पर वेटिंग लिस्ट वालों को जगा ऐसे मिल जाती थी अब इसी को आगे समझाते हुए एक यूजर ने लिखा 2019 में भरती निकली तब डॉक्यमेंट वेरिफिकेशन के लिए डेट गुना बुलाने का और वेटिंग लिस्ट का प्रावधान था लेकिन 2022 में एक अमेंडमेंट आता है ज्यादा पद की बहाली आये थी जो ग्रूब डी स्तर का था जिसका लिखित परिक्षा 2022 में संपन हुआ वरतमान 2023 में शारीरिक दक्षता परिक्षा संपन हुई जिसका शारीरिक दक्षता परिक्षा में कुल सीट का तीन गुना परिणाम दिया गया था दक्षता परिक्षा के संपन होने के बाद final merit list बनता है जिस final merit list को बनाने में आरक्षित वर्गों के अभ्यर्थियों के साथ आरक्षन का उलंगन करते हुए जितना परिणाम देना चाहिए था उतना परिणाम ना देकर किसी अन्य वर्ग के छात्र यानि की CCA apprentice को दिया गया जबकि महोदे CCA apprentice वालों को 2019 के notification के अनुसार कुल seat का 20% देना था लेकिन 2019 के notification का पालन ना करके आरक्षित वर्ग से लगभग 50% seat को दे दिया गया है जिसके चलते आरक्षित वर्ग के छात्रों को final result में बहुत बड़ा अंतर पाया गया है जिसके कारण बहुत सारे छात्र final परिणाम से पाहर हो गये अब कुल मिलाकर students का कहना है कि waiting का प्राफधान होना चाहिए ताकि अगर कोई छोड़ कर भी गया तो waiting list वाले बच्चों को मौका मिल जाएगा अब इसे समझाने के लिए ये tweet पढ़िए रेल भी waiting होना चाहिए क्योंकि ये recruitment 2019 का है और अभी तक ये final नहीं है और waiting ना होने से जो seat खाली होगी वो seat ये लोग फिर से भरें गया नहीं उसकी कोई guarantee नहीं है क्योंकि group D की post बाद में कई बच्चे छोड़ देते हैं इसी मांग को लेकर students को आब 1 is to 1 is to 5 के अनुपात में waiting list जारी करने की उनकी मांग है waiting list के अलावा अगर बात करें तो उमीदवारों ने आरक्षन की भी बात को लेकर कहा देखें CCA वालों का rules के according 20% reservation देना चाहिए था notification वे जो बोला था उसको बदल का railway ने 50% के अप्रोक्स इनने आरक्षन दिया और उपर से उनको PET में भी छूट दिया गया फिर भी उनको कम नंबर आने पर एक तहाई नंबर खुद railway ने notice निकाल के बढ़ा दिया एक ही वेकेंसी में तीन जगा अरक्षन मिला ये कहा का इंसाफ किया रेलवे ने normal students के साथ और उपर से भरती को 5 साल होने वाले हैं आपको बता दे कि रेलवे प्रतिष्ठानों में ट्रेनिंग लेने वाले apprentice अभ्यरतियों को ग्रूप D भरती में PET यानि की शारीरिक दक्षता परिक्षा में छूट दी गई थी रेलवे ग्रूप D की Apprentice Act 2016 के तहद भारतिय रेलवे ने ग्रूप D की एक लाग तीन हजार उननतर भरतियों में से 20 फीसाद यानि 20,734 पद Apprentice युवाओं के लिए अरक्षत रखे थे, RRB ने लिखित परीक्षवा रिजल्ट की लिस्ट में इन उमीदवारों का रोल नंबर भी जारी नहीं किया था Document Verification के रिजल्ट के साथ ही इन अभ्यरतियों का रिजल्ट जारी होना निर्धारित किया गया था बता दे कि Railway Apprenticeship प्रोग्राम के तहट समय समय पर युवाओं की ट्रेनिंग कराता है ताकि वो काम करने की स्किल्ज उन्हें मिल सके इनी को Apprentice का जाता है और इनी दो विशियों को लेकर छात्रों की मांग है एक वेटिंग लिस जारी रखने की बात और दूसरी आरक्षन वाली Apprentice वाला मामला जो हमने आपको तसल्ली से समझाया अब इस पर आपका क्या है कहना आप कॉमेंस पर लिख कर बताएं और देखते रहिए न्यूस तक कर दो कर दो कर दो